नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम लोग बहुपद के बारे में पढ़ेंगे और बहुपद का क्या आशय होता है, एक अभिव्यक्ति जो कि हमें कुछ चरों के साथ दी हो। यहाँ पे हम सिर्फ एक चर वाले बहुपद की ही बात करेंगे। अगर हम बहुपद की बात करते हैं तो सबसे पहली बात आ जाती है बहुपद की घात। तो यहाँ पे मेरे पास तीन बहुपद हैं और चलिए आइए देखते हैं कि इनकी घात क्या है। तो जो पहला बहुपद है उसमें जो हमारे पास चर पद है उसकी सबसे बड़ी घात क्या है, एक। तो इसलिए हमारे पास इस बहुपद की भी घात एक हो गई। अगर आप दूसरे बहुपद को देखें तो यहाँ पे सबसे बड़ी घात है दो, तो इस बहुपद की भी घात दो हो गई। और यहाँ पे अगर हम देखें तो इस बहुपद की सबसे बड़ी घात, यहाँ पे चर की सबसे बड़ी घात उच्चतम घात तीन है, इसलिए इस बहुपद की घात कितनी हो गई, तीन। अब इन्हीं बहुपद की घात के आधार पर जो बहुपद हैं उनको नाम दिए गए और उनको क्लासिफाई किया गया। मतलब हमारे पास जो भिन्न प्रकार के बहुपद हैं वो हम बहुपद की घात के ऊपर निर्भर करके कहते हैं। जैसे कि आपके पास जो पहली यहाँ पे बहुपद है उसमें सबसे बड़ी घात एक ही है, तो ऐसे बहुपद को हम कहेंगे रैखिक बहुपद। क्या कहेंगे, रैखिक बहुपद। अगर आप दूसरे बहुपद को देखें तो यहाँ पे सबसे बड़ी घात कितनी है, दो, और इसलिए हम इस बहुपद को बोलते हैं द्विघात बहुपद। और तीसरा बहुपद जहाँ पे सबसे बड़ी घात तीन है, ऐसे बहुपद को बोलते हैं त्रिघात बहुपद।
तो रैखिक या फिर लीनियर पॉलिनोमियल, द्विघात या फिर क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, त्रिघात या फिर क्यूबिक पॉलिनोमियल। तो हमें समझ में आ गया कि इनके नाम किस आधार पे दिए गए, बहुपद की घात के आधार पे। और चलिए आइए अब इनके मानक रूप देख लेते हैं। तो मानक रूप यानी कि ऐसा रूप जिससे हम इस घात को परिभाषित कर पाए। तो यहाँ पे px बराबर ax प्लस बी जो है वो रैखिक बहुपद का रूप है, जहाँ पे a और b दोनों ही कोई भी वास्तविक संख्याएँ हो सकती हैं, परंतु a का मान शून्य नहीं होना चाहिए, क्योंकि a गुणांक है उस पद का जिसमें सबसे बड़ी घात है, और अगर हम उसी का मान शून्य कर देंगे तो फिर ये रैखिक बहुपद नहीं रह जाएगा। इसी प्रकार आपके पास जो द्विघात बहुपद है उसका मानक रूप है a x square plus b x plus c. यहाँ पे भी ए बी सी कोई भी वास्तविक संख्या हो सकती है, परंतु a का मान शून्य नहीं होना चाहिए। और इसी प्रकार अगर आप तीसरा बहुपद देखें जो कि त्रिघात बहुपद है, यहाँ पे आपके पास जो गुणांक है ए बी सी डी, इन सबको ही कोई भी वास्तविक संख्या आप ले सकते हैं, परंतु यहाँ पर भी a का मान शून्य नहीं होना चाहिए। कारण वही है कि a गुणांक है यहाँ पे उस पद का जहाँ पे चर की सबसे बड़ी घात आ रही है, और अगर आप इसी पद को शून्य कर देंगे तो फिर इस दिए गए द्विघात, इस दिए गए बहुपद की जो घात है वही बदल जाएगी। अब आइए समझते हैं कि हमारे पास अगर कोई बहुपद दिया गया है तो उसका ज्यामितीय अर्थ क्या है। तो ज्यामितीय अर्थ के लिए हमें सबसे पहले देखना पड़ेगा उसका आलेख करके, और यहाँ पे आपको एक रैखिक बहुपद का आलेखीय निरूपण दिया गया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जैसा कि नाम बता रहा है ये एक रैखिक बहुपद है, इसलिए जब हमने इसका ग्राफ ड्रॉ किया तो हमें एक रेखा ही मिली। अब ये रेखा जिस बिंदु पे हमारे x अक्ष को प्रतिच्छेद कर रही है वो इस दिए गए बहुपद का शून्यांक भी हो जाता है। शून्यांक का आशय वो हुआ कि ऐसी x का मान जो कि इस बहुपद को शून्य बना दे। तो चलिए आइए एक बार देखते हैं कि अगर हम px को शून्य कर देते हैं तो मानक रूप के जो रैखिक बहुपद है उस पर क्या असर पड़ेगा। तो अगर हमने px को शून्य कर दिया, इसका आशय है कि ax प्लस बी बराबर शून्य हो गया, और यहाँ से x का मान आया माइनस बी बटा ए। और क्योंकि हम px को शून्य कर रहे थे जिसको हम y x पे ले रहे थे, और इस प्रकार हम ये कह सकते हैं कि y निर्देशांक जो है वो शून्य हो गया, और y निर्देशांक कहाँ पे शून्य होता है, पूरे ही x अक्ष पे। तो जहाँ पे ये रेखा x अक्ष को प्रतिच्छेद कर रही है वो बिंदु हमें बता देती है कि दिए गए बहुपद का शून्यांक कहाँ पे है। और ये बात ध्यान रखिए कि कोई भी एक रेखा x अक्ष को सिर्फ एक ही बिंदु पे काट सकती है, इसलिए रैखिक बहुपद के सिर्फ एक ही शून्यांक होगा।
इसके बाद आइए बात करते हैं हम द्विघात के शून्यांकों की। और जैसा कि ये द्विघात है तो मानी ही बात है कि इसका जो आलेखीय निरूपण आएगा वो एक रेखा नहीं होगी, और वो कैसा होता है, एक परवलय के रूप में होता है। अब अगर मैं x अक्ष, y अक्ष और एक परवलय बनाना चाह रही हूँ तो जो मेरे पास संभावनाएं हैं वो ये हो सकती हैं कि या तो आपका परवलय जो है वो x अक्ष को दो स्थानों पे काटे, या फिर परवलय x अक्ष को सिर्फ छू के निकल जाए, या फिर x अक्ष को ये परवलय छुए ही नहीं। ऐसी भी संभावना हो सकती है कि जो हमारे पास परवलय है वो दूसरी तरफ मुंह खोले हुए इस तरह से हो, यानी उल्टा परवलय। तो यहां से हमें क्या पता चला कि अगर हमारा जो परवलय है वो x अक्ष को दो स्थानों पे काट रहा है, प्रतिच्छेद कर रहा है, तो ऐसे केस में हमारे पास जो दिया गया द्विघात बहुपद है उसके दो शून्यांक होंगे। अगर हमारे जो परवलय है वो सिर्फ एक ही स्थान पे x अक्ष को प्रतिच्छेद कर रहा है तो हमारे पास सिर्फ एक शून्यांक होगा। और अगर आपका परवलय x अक्ष को छू ही नहीं रहा, काट ही नहीं रहा, तो ऐसे केस में हम कहेंगे कि हमारे पास कोई भी शून्यांक नहीं है। मगर आप यहाँ पे देख सकते हैं कि शून्यांक चाहे दो हो या एक हो या एक भी नहीं हो, अगर आपके पास द्विघात पर बहुपद दिया गया है तो उसका जो ग्राफीय निरूपण आएगा, आलेखीय निरूपण आएगा, वो एक परवलय के रूप में ही आएगा। और मैं आपको ये भी बता दूं कि आपको ऊपर की ओर मुंह खुले हुए परवलय तब मिलेंगे जब आपके पास x स्क्वायर का जो गुणांक है वो जीरो से ज्यादा होगा, शून्य से ज्यादा होगा। क्योंकि हमने यहाँ पे वास्तविक संख्या कहा तो वो एक ऋणात्मक संख्या भी हो सकती है और एक वो धनात्मक संख्या भी हो सकती है। तो इसलिए यहाँ पे ये बताना जरूरी है कि अगर आपके पास वो एक धनात्मक संख्या है तो आपको इस तरीके के परवलय मिलेंगे, और अगर आपके पास x स्क्वायर का गुणांक जो है वो ऋणात्मक संख्या हो गई तो आपको परवलय इस रूप में नजर आएंगे। तो अभी तक हमने क्या देखा कि रैखिक बहुपद का मानक रूप कैसा होता है, द्विघात बहुपद का मानक रूप कैसा होता है, त्रिघात बहुपद का मानक रूप कैसा होता है, और रैखिक बहुपद का जो आलेखीय निरूपण है वो कैसा है, और रैखिक बहुपद के लिए हमारे पास जो शून्यांक हैं उनका मान हम कैसे निकाल सकते हैं। आपको मैं ये बता दूं कि अगर परीक्षा के दृष्टिकोण से देखें तो आपको कभी भी कोई भी द्विघात बहुपद को बनाने को नहीं दिया जाएगा। और प्रश्न किस प्रकार के होंगे कि दिए गए परवलय से आप द्विघात बहुपद के शून्यों को पहचानिए। तो आपको सिर्फ ये देखना है कि वो परवलय कौन कौन से स्थानों पे x अक्ष को प्रतिच्छेद कर रहा है और वो ही उसके शून्यांक हो जाएंगे।
चलिए अब बात कर लेते हैं एक बार त्रिघात बहुपद की, और अगर त्रिघात बहुपद के आलेखीय निरूपण की बात करें तो आपको कुछ इस तरीके की संभावनाएँ मिल सकती हैं। पहले वाले ग्राफ में आप देख सकते हैं कि हमारा जो बहुपद है वो x अक्ष को तीन जगह काट रहा है और इस तरीके के केस में हमारे पास तीन शून्यांक होंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे x अक्ष को हमारा दिया गया ग्राफ सिर्फ़ दो जगह पे ही काट रहा है, प्रतिच्छेद कर रहा है। इसलिए इस तरीके का जो हमारे पास त्रिघात बहुपद होगा, जिसका आलेखीय निरूपण इस प्रकार का हो, उसके सिर्फ़ दो ही शून्यांक होंगे। और जो इस तरीके का आपके पास ये आकृति बन करके आएगी, यहाँ पे आपके पास त्रिघात बहुपद के लिए सिर्फ़ एक ही शून्यांक होगा। मगर आप ये बात देख सकते हैं कि चाहे आपके पास अगर रैखिक बहुपद का एक शून्यांक था, आपके पास अगर द्विघात बहुपद का एक शून्यांक था, चाहे आपके पास त्रिघात बहुपद का एक ही शून्यांक था, मगर तब भी जो तीनों के आलेखीय निरूपण हैं वो अलग अलग हैं। तो आपके पास परीक्षा में ये भी प्रश्न आ सकता है कि देख के आप ग्राफ को ये पहचानिए कि इसका जो बहुपद है वो कौन सी घात का होगा। तो आपको ये बात अच्छे से ध्यान रखनी है कि अगर हम एक रेखा की बात करें तो यहाँ कोई घुमाव नहीं है। अगर हम द्विघात बहुपद के आलेखीय निरूपण की बात करें जो कि एक परवलय है तो वहाँ पे एक घुमाव है। और अगर आप ये बात करें कि त्रिघात बहुपद का जो भी हमारे पास आकृति बन के आती है, चाहे वहाँ पे आपके पास एक ही शून्यांक हो तो भी आपको दो घुमाव मिलेंगे ही। तो दो घुमाव वाला जो ग्राफ है वो बताता है त्रिघात बहुपद, एक घुमाव वाला जो परवलय है वो बताता है द्विघात बहुपद, और जहाँ पे कोई भी घुमाव नहीं है, एक सीधी रेखा मिल रही है, वो बताता है एक रैखिक बहुपद। अब आप ये देख सकते हैं कि हमारे पास जो भी यहाँ पे बहुपद होंगे उसके अनुसार ही हमको शून्यांक मिलेंगे। जैसा कि आपने यहाँ पे देखा कि जो भी हमारे पास गुणांक b का मान होगा और गुणांक a का मान होगा उसी पे आधारित होगा ना ये अक्ष के ऊपर जो प्रतिच्छेद करने वाली बिंदु है। इसी प्रकार से आपके लिए यहाँ पे जो भी गुणांक हैं उसके आधार पे ही आपको शून्यांक मिलेंगे। तो इसलिए हम ये कह सकते हैं कि हमारे पास अगर एक द्विघात बहुपद के शून्यांक अल्फा और बीटा हैं तो उनका गुणांकों से सीधा संबंध होगा। तो अल्फा प्लस बीटा जो है वो गुणांक बी और ए का अनुपात हो जाएगा, साथ में वो एक ऋणात्मक चिन्ह के साथ आएँगे। और अगर आप दोनों हमारे पास जो यहाँ पे शून्यांक हैं उनका गुणनफल निकालेंगे तो वो आ जाएगा सी बटा ए।
इसी तरीके की आप संबंध पा सकते हैं अगर आप त्रिघात बहुपद की बात करें। और त्रिघात बहुपद के जो तीनों शून्यांक होंगे, उनके और गुणांकों के बीच का संबंध कुछ इस प्रकार होगा कि अगर आप तीनों का योगफल ले लें तो माइनस बी बटा ए आएगा। अगर आप किन्हीं भी दो का गुणनफल लेके जो भी आपके पास आ रहा है उसका योगफल लें तो सी बटा ए होगा। और अगर आप सीधा सीधा तीनों ही शून्यांकों का जो गुणनफल ले लें तो आपको डी बटा ए मिलेगा। यहाँ पे मैं आपको एक बात और बताना चाहती हूँ कि शून्य अंकों के साथ साथ यहाँ पे जो अल्फ़ा बीटा है या यहाँ कह लें अल्फ़ा बीटा गामा है, इनको दिए गए बहुपद के मूल भी कहा जाता है। तो चाहे हम ये कहें कि बहुपद के मूल या हम ये कहें कि बहुपद के शून्यांक, हमारा जो आशय है वो उन्हीं x की मानों से है जो कि हमारे दिए गए बहुपदों को शून्य के बराबर कर रहा है। तो मुझे आशा है कि आपको ये सारे बिंदुएँ अच्छे से समझ में आ गई हैं और इसलिए अब आइए चलिए हम कुछ प्रश्नों पे ध्यान दें। तो पहला प्रश्न हमें यहाँ दिया गया है, निम्न में से कौन सा आलेख एक द्विघात बहुपद का नहीं है? तो क्योंकि मैंने अभी आपकी, आपको इस बारे में बताया तो आप बहुत आराम से ये बात बता सकते हैं कि अगर हमारे पास एक द्विघात बहुपद का आलेख होगा तो वो कैसा दिखेगा? परवलय के रूप में दिखेगा। परवलय चाहे ऊपर की ओर मुँह खोला हुआ हो, चाहे नीचे की ओर मुँह खोला हुआ हो, वो द्विघात बहुपद ही होगा। तो इसलिए हमारे पास ए, बी और सी ऑप्शन तो द्विघात बहुपद के ही हैं। क्योंकि प्रश्न में पूछा गया है कि कौन सा आलेख द्विघात बहुपद का नहीं है तो वो हो जाएगा ऑप्शन डी। यहाँ पे मैं आपको एक और तरीका बताना चाहती हूँ जो आप सोच सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पे जो ए, बी और सी मिल रही हैं, वो तीनों ही आलेखों में एक घुमाव है। परंतु अगर आप डी आलेख में देखें तो दो घुमाव हैं, इसलिए फिर से यहाँ पे ये बात आ जाती है कि हमारे पास जो डी वाला आलेख है वो द्विघात बहुपद का नहीं है। तो चलिए आइए दूसरा प्रश्न देखते हैं। एक द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके शून्यांकों का योगफल और गुणनफल क्रमशः माइनस तीन और दो है। तो सबसे पहले आइए यहाँ पे देखते हैं कि दिए गए प्रश्न के जो ज़रूरी बिंदु हैं वो क्या-क्या, कि हमारे पास एक द्विघात बहुपद है और योगफल हमें माइनस तीन और गुणनफल दो दिया गया और हमें क्या निकालना है, ये द्विघात बहुपद निकालना है। तो सबसे पहले आप ये ध्यान करिए कि आपके पास एक जो द्विघात बहुपद है उसका मानक रूप किस प्रकार का होता है। तो मानक रूप किस प्रकार का होता है, a x square plus b x plus c, और इसके शून्यांक क्या है, हम मान सकते हैं कि इसके शून्यांक हैं अल्फा और बीटा। और अगर हमारे पास एक द्विघात पद के बहुपद के शून्यांक अल्फ़ा और बीटा हैं तो हम क्या पाते हैं कि अल्फ़ा और बीटा का योगफल गुणांकों के संबंध में माइनस बी बटा ए है और अल्फ़ा और बीटा का गुणनफल गुणांकों के साथ संबंध में सी बटा ए है। अब चूँकि आपको अल्फ़ा प्लस बीटा का मान यहाँ पे दिया हुआ है तो हम कह सकते हैं कि प्रश्न के अनुसार अल्फ़ा प्लस बीटा हमें कितना गिवन है? माइनस थ्री। और अल्फ़ा और बीटा हमें कितना गिवन है? दो। तो इससे हम ये भी कह सकते हैं कि हमें माइनस बी बटे ए का मान कितना गिवन है? माइनस तीन। और हमें सी बटे ए का मान कितना गिवन है? दो। अब यदि हम ए का मान एक कर दें तो ध्यान दीजिए कि मैंने खुद ही एक गुणांक जो कि एक्स स्क्वायर का गुणांक था, उसको ए मान लिया तो यहाँ पे माइनस बी बटा एक जो है वो माइनस तीन आ जाएगा। और अगर मैं इस पूरे समीकरण को माइनस एक से विभाजित कर दूँ या फिर गुणनफल ले लूँ तो b बराबर तीन आ गया। तो मेरे पास यहाँ पे a का मान एक और b का मान तीन आ गया। अब मुझे c का मान निकालना है तो यहाँ पे c बटा एक को हम दो के बराबर कर देंगे और इससे हमें c का मान दो मिल जाएगा। तो यही तो हमें करना था, क्योंकि हमसे पूछा गया था द्विघात बहुपद और द्विघात बहुपद को परिभाषित करने वाले जो तीन संख्याएँ हैं वो है एक्स स्क्वायर एक्स का गुणांक और हमारे पास जो अचर पद है। और हमने ये सब कुछ करके यहाँ पे निकाल लिया वो, इसलिए अब हम कह सकते हैं कि ऐसा द्विघात बहुपद जो कि दी गई कंडीशन को सेटिस्फाई करे वो हो जाएगा one x square plus three x plus two, या फिर हम इसे कह लें x square plus three x plus two. अब देखिए यहाँ पे आपको प्रश्न में एक द्विघात पूछा गया था और एक द्विघात तो हमें यहाँ पे मिल गया, मगर मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूँ कि कई बार प्रश्न में ऐसे एक से ज्यादा द्विघात बहुपद पूछे जाते हैं जहाँ पे ये आपकी जो गुणांक हैं वो यही आए। तो आशय ये है कि आपके पास अगर कोई और भी बहुपद होगा जो कि इस रूप में हो, मतलब ऊपर दिए गए बहुपद के साथ में हमने k का और गुणांक कर दिया, तो उसके भी जो शर्तें यहाँ पे दी गई हैं शून्यांकों के योगफल और गुणनफल की, वो सही बैठेंगी और जहाँ पे k एक वास्तविक संख्या आप ले सकते हैं। तो अगर आपसे प्रश्न में कभी मान लीजिए ये पूछा गया कि दो द्विघात बहुपद निकालिए, तो आप ऐसा करिए कि k का मान माइनस एक रख दीजिए या दो रख दीजिए, तो जो नए आपको बहुपद मिलेंगे वो भी इन शर्तों को पूर्णतः पूरा करेंगे। मुझे आशा है मैंने इस वीडियो में आपको जो भी बातें बताई आपको अच्छे से समझ आई होंगी।